तो आएए इडाध्य कसट के माध्यम से आप सभी लोग बहुत सुन्दर सोहर की सोड करेंगे और तो दो तीन सखिया बैठी हुई हैं और आपस में बाते कर रहें कि सखी यह जो बाबा साब और बुद्ध भगवान और संत कभीर हैं और संत रविदास इन महापुर्शों का जनम कहा हुआ और किसले हुआ तो एक सखी कहते हैं सुनो बहना कि हाए मुरी सखिया कहना के जनमे कहते हैं सखी बाबा साब का जनम कहा हुआ हाई मुरी सकھیاں कहना के जन्द में बाबा भी मा हो कहना पुद्धिगा उतम हो कहना हाई मुरी सकھیاں कहना के जन्द में हाई मुरी सक्खियां, हाई मुरी सक्खियां कहना के जन में बाबा भे मा हो कहाना पुधि गातम हो कहाना और कहती है वहना हाई मेरी बहना, हाई मेरी बहना कहान के जन में राब भिदास्ता हो जो ग्याना वोई बता मैं हो जो ग्याना वोई बता आवाई हो तो सक्खिय कहते है शुनो बहना हाई मेरी बहना, हाई मेरी बहना मा हूम जन में बाबा भी मा हो लंबिनी बना कौतम बुधा हो लंबिनी बना कौतम बुधा हो हाई मेरी बहना कासी मजन में राबिदासा हो जो ग्याना कुई बता मैं हो जो ग्याना कुई बता वाई हो तो फिर बेहना कहते है बेहना आखिर इन लोगों का जनम तो हुआ लेकिन किस कारण से इन लोगों का जनम हुआ और कहते है क्या हाई मोरी सक्कियां हाई मोरी बहना काहन की रहियां पाबा भीमा हो गुद गोतम पुर्धी हो तो हुर गोतम हाई मोरी सक्कियां हाई मोरी सक्कियां काहन की रहियां पुर्धी बहना का जनम हो गुद गोतम हो हो जो ग्याना वोई बतावे हो तो रहां वोई बतावाई हो तो सखे कहते सुनो हाई मेरी बहना हाई मेरी सखिया सिच्छा की रहिया बाबा भीमा हो तो धम्मा पुधिगातम हो तो धम्मा पुधिगातम हो हाई मुरी सखिया समता की रहिया रह बिदासा हो जो रह है वोई बतावाई हो जो ग्याना वोई बतावाई हो हाई मुरी सखिया कहना के जन्न में बाबा भीमा हो कहाना भूले बाबा सहर की बोले संत गुरु रहिविदास की हाई